वेलकम टू माई चैनल ये मैं एक लैंडिस्केप बनाने जारी हूँ एक्रिली कलर के साथ ये लैंडिस्केप एक फॉगी वेदर है जिसे मैं सकाई ब्लू ब्लैक और वाइट कलर के साथ मिलाके मैं इसके बैक ग्राउंड को कलर कर रही हूँ मैंने इसके बैक ग्राउंड को कहीं कहीं पर ब्लैक कलर से भी हाइलाइट की हूँ हलके ब्लैक कलर के साथ मैं इस तरह से हाइलाइट कर रही हूँ हलके ब्लैक कर रही हूँ ये एक खुबसुरत लैंडिस्केप है इस तरह से मैंने राउंड ब्रस शिक्स के साथ मैं इस तरह से ब्लैक कलर को स्प्रेट कर रही हूँ ये ब्लैक कलर के साथ मैंने स्काई भी और वाइट मिक्स की हूँ ये एक मोटी पेड़ है जो मैं ब्राउन और इंज और ब्लैक के साथ कलर कर रही हूँ ब्लाउ जो ब्लाउ गभी पाँ कर रही हूँ ये पाँ इस तरह से मैं ब्लैक के साथ पेड को कलर कर रही हूँ साइड में मैं ब्लैक कलर से हाइलाइट कर रही हूँ यह ट्री के लीपस है जो इस तरह से मैं लाइट कलर से कलर कर रही हूँ इसे भी मैंने ब्राउन औरेंच के साथ मिक्स करके और थोड़ा वाइट भी मिक्स करके मैं लीपस को कलर कर रही हूँ एक छोटा से प्लांटे जिसे मैं लाइट कर रही हूँ फोर नमबर के राउन ब्रस के साथ ब्लैक कलर यूज करके बना रही हूँ यहाँ भी मैंने ब्लैक के साथ ब्राउन मिक्स किया है अगर आपनी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें इस तरह से मैं ब्लैक कलर के साथ पेड़ को अच्छी तरह से हाइलाइट कर रही हूँ प्लीज सब्सक्राइब करें प्लीज सब्सक्राइब करें प्लीज सब्सक्राइब करें बना रही हूँ और ब्लैक वाइट के साथ ये उपर से मैं कलर को लगा रही हूँ इस पूरी प्लेंटिंग के उपर मैं फ्लैट ब्रस की हेल्प से इस तरह से कलर कर रही हूँ प्लीज सब्सक्राइब करें ये बीटिफिल लैंडस्केप आपको कैसा लगा प्लीज मुझे कॉमेंट बॉक्स पे जिरूर बताएं और लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें थैंक यू फॉर वाचिंग